पाकिस्तान में बैठे आतंक्यों के आकाओ द्वारा ये प्लानिंग की जा रही थी कि कैसे उत्तरपरदेश को दहलाया जाए पर ये प्लानिंग जब तक काम्याब होती उससे पहले ही एटियस द्वारा साथ संदिक्दों को ग्रफतार कर लिया गया है उनसे पूस्ताच में तमाम बड़े खुलासे हुए हैं जिसमें की गाज़िबाद के रियाजु दीन जो की इसी बिरांच में उसका अकाउंट है बीते 30 दिन के अंदर तक्रीबन 70 लाख रुपे की ट्रांज से हुई है पाकिस्तान से लें देन चल रहा था जिसकी सूचना जो बैंक पर बंड़क है उस में एटियस को दौरह गई थी और उसके बाद की टीम यहां पर पहुंची और उसको हिरासतं में लिया तमाम पूस्ताच कि जा रही है हाला कि मैं आपको बड़ा दूं किस तरीक पाकिस्तान के एक अन्य वेक्ति के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया और साथ ही जो रियाजु दीन है उसमें उसका भी जिक्र किया गया है हाला कि जिस तरीके से ये मामला सामना आए ह। वाकि ही हैरान कर रहा है 80S दौरा दर आज जैसे पूस्ताच आगे बढ़ रही है तमाम बड़े खुलासे भी हो रहे हैं हाला कि इसमें ये भी बताया गया है ज़े पूस्ताच में कि ये धार्मिक इस्तल और तमाम ऐसे इलाकों को सर्च कर रहे थे जहां पर जादे से जादे व्यक्ति इखटे होते हैं तो ऐसी जगे कोई निसाना बना रहे थे उससे पहले ये निसाना बना कर प्लानिंग करते हाला कि अब देखना यही होगा आकिरकार और कितने बड़े खुलासे इस पूरे मामले में होते हैं गाजबाद चैनील चोधरी इंडिया निउज